prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. Mumbra के ahmed Abdullah Garib private I T I में आज minority development ministry of Maharashtra के मंत्री nawab malik ने विजिट किया। इस दौरान छात्रों द्वारा बनाए गए प्रोजेक्ट का उन्होंने जायज़ा लिया और छात्रों से उनके बनाए गए प्रोजेक्ट को लेकर काफ़ी देर तक इनसे बातचीत भी की। दरअसल Ahmed Abdullah Garib private I T I को इस बार मुंबई में पहला स्थान प्राप्त हुआ है। वहीं अगर बात करें महाराष्ट्र में तो दूसरे नंबर पर है और भारत में एक सौ तैंतीसवां स्थान है। और I T I में आज विजिट के दौरान पत्रकारों से बातचीत करते हुए महाराष्ट्र में बीजेपी की जन आशीर्वाद यात्रा को लेकर भी मंत्री nawab malik ने बीजेपी पर तंज कसा और कोरोना फैलाने का जिम्मेदार बताया। पत्रकारों से बातचीत करते हुए क्या कुछ कहा है।
आज हम लोग मुम्ब्रा में जो एक गवर्नमेंट का माइनॉरिटी I T I बन रहा है, उस इमारत का हमने पूरा जायज़ा लिया। दो हज़ार सोलह से वो काम चल रहा था और काम लगभग बंद पड़े के करीब है। पिछले हफ्ते हमने मीटिंग ली थी, उसका जो रिवाइज एस्टिमेट है उसको मंजूरी देना, सारे पैसे करना, हमने तय किया है कि मार्च दो हज़ार इक्कीस बाईस तक ये जो गवर्नमेंट I T I minorities का है उसको बनाकर पूरा करेंगे और दो हज़ार बाईस साल से एडमिशन प्रोसेस भी स्टार्ट करेंगे। उसके साथ साथ जो यहाँ पे Bombay Memon association education society है, उसके ज़रिए अहमद गरीब I T I चलती है। आज पूरे जो बॉम्बे रीजन में पहला इनाम इनको मिला इस साल, और लगातार ये बेस्ट I T I की लिस्ट में है। यहाँ के जो भी ट्रस्टी हैं, यहाँ के टीचर्स, प्रिंसिपल, जो नई टेक्नोलॉजी है, नए ढंग से सब सारी चीज़ें बच्चों को प्रोवाइड करते हैं। हमें लगता है कि इस तरह के अगर इंस्टीट्यूट बनते हैं तो बच्चों का नॉलेज भी अपडेट अपडेट होता है और उनकी एम्प्लॉयबिलिटी भी बढ़ती है। अभी गवर्नमेंट ने बहुत सारे फैसले किए हैं, जैसे प्राइवेट I T I में जो बच्चे पढ़ते हैं उनका फी रीइंबर्समेंट करना, तो वो भी स्कीम का फ़ायदा यहाँ के बच्चों को मिलेगा। और भी जो भी ज़रूरत इंस्टीट्यूट को होगी पूरी तरह से डिपार्टमेंट और गवर्नमेंट इनका सपोर्ट करेंगे।
सर, माइनॉरिटीज़ के लिए आप माइनॉरिटी मिनिस्टर हैं, कुछ माइनॉरिटी तलबा के लिए, अक़लियती तलबा के लिए कोई नई स्कीम वगैरह इसमें जारी हुआ इस सरकार में, एडमिशन वगैरह को लेके?
नहीं, देखिए, माइनॉरिटी स्टेटस के जो इदारे हैं उनको फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन है।
लेकिन जो अलग अलग स्कॉलरशिप है, जितनी स्कॉलरशिप है उतने बच्चों के एप्लीकेशन नहीं आती। प्री मैट्रिक में ज़्यादा आती है जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है। तो हमने ये फैसला किया है कि जितनी भी आएगी एप्लीकेशन सभी लोगों को देना चाहिए। इस तरह से कैबिनेट के सामने जा रहे हैं। सारी स्कॉलरशिप की स्कीम में लोग अगर एप्लीकेशन करेंगे तो फ़ायदा मिलेगा। हमने बड़े पैमाने पे हॉस्टल जो बने थे या और नए हॉस्टल माइनॉरिटीज़ के गर्ल्स बॉयज़ के बनाने के फ़ैसले किए। एक फ़ैसला हमने किया है कि जो माइनॉरिटीज़ के हॉस्टल में बच्चे पढ़ेंगे, जिनकी सालाना आमदनी आठ लाख रुपए होगी, ऐसे बच्चों को जो महानगर पालिका क्षेत्र में होंगे उनको साल में तीन लाख रुपए और जो ग्रामीण क्षेत्र में होंगे उनको साल में दो लाख अस्सी हज़ार रुपये हम उनको वो देंगे, खावटी भत्ता, खाने के लिए पैसे, जिससे कि हर महीने लगभग तीन हज़ार रुपये बच्चों को मिलेगा, जिससे अब हॉस्टल में रहने वाले बच्चों को काफ़ी मदद होगी और उनकी माली हालत ठीक नहीं होती तो इस स्कीम से बड़े पैमाने पे बच्चों को पढ़ने में जो भी परेशानी वो दूर होगी। और बहुत सारी अलग अलग स्कीम है जिस पे काम चल रहा है, आने वाले दिनों में उसका ऐलान करेंगे।
सर, स्कॉलरशिप की जो रकम है बच्चे भरते हैं लेकिन वो एक एक डेढ़ डेढ़ साल तक के नहीं आ पाती। वेबसाइट पे बड़ा प्रॉब्लम होता है, कई बार शिकायत भी की गई उसकी।
नहीं, माइनॉरिटी डिपार्टमेंट की जितनी भी स्कॉलरशिप थी, खास करके टेक्निकल एजुकेशन की जो थी, प्रोफेशनल कोर्सेज़ की, पिछले साल लेट हुआ था लेकिन जो भी थी हमने अभी पूरा उसको डिस्बर्स करवा दिया।
सर, बारह साल के बच्चों के लिए वैक्सीन तैयार हो चुका है, आज से शुरुआत की जाएगी, क्या कहना चाहेंगे उसके ऊपर?
देखते हैं, केंद्र की सरकार ने मंजूरी दी है, प्राइवेट कंपनी है, वैक्सीनेशन शुरू होगा, कितना इफ़ेक्टिव है। वैक्सीनेशन का मतलब है कि लोगों को टीकाकरण से रोग से, बीमारी से बचाया जाए, लेकिन ऐसा नहीं है कि टीका लगाने के बाद कोविड नहीं होगा। बड़े पैमाने पर टीका लगाने के बाद भी कोविड फैल रहा है, ये सच्चाई है, लेकिन मोर्टेलिटी वे कम हो रही है। तो टीका लगवा लिया हमने और हम बेपरवाह हो जाएंगे तो हमें लगता है इससे भी खतरा टला नहीं है। हो सकता है कि जान ना जाए, लेकिन उनके ज़रिए कई लोगों को इन्फेक्टेड भी कर सकते हैं। टीका लगाना ज़रूरी है, लेकिन एहतियात टीका लगा के भी हो, हम ये चाहते
सर, पूरी तीसरी लाट आने वाली है और बीजेपी इस वक्त जन आशीर्वाद यात्रा कर रही है, लाखों।
हैं। देखिए, दूसरे स्थान में जो सेकंड वेव आई, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री सभी लोग रैलियों में लाखों लोग जुटा रहे थे, जिससे सेकंड वेव आई। अब जन आशीर्वाद यात्रा पूरे देश में फिर निकली है, फिर भीड़ जुटा रही है भारतीय जनता पार्टी। जो तीसरी लहर आएगी उसकी भी जिम्मेदारी बीजेपी की रहेगी, हमें लग रहा है।
सर, पेट्रोल के भाव बढ़ते जा रहे हैं और बीजेपी के नेता कह रहे हैं अगर तुम्हें सस्ता पेट्रोल चाहिए तो अफगानिस्तान जाओ, ये जुबान किससे लग रहा है?
गैर जिम्मेदाराना बयान है।
पेट्रोल डीजल के जरिए लोगों की रोज़ जेब काटी जा रही है। गैस सिलेंडर के दाम पच्चीस रुपये बढ़ा दिए गए। जन आशीर्वाद यात्रा है तो के जन विरोध लोगों का होगा, ये उन्हें अंदाज़ा नहीं। हमें लगता है जिस तरह से पेट्रोल डीजल गैस में लूट मचाई जा रही है, लोग इन्हें सबक सिखाएंगे।
सर, अफगानिस्तान को जैसे अब ड्राई फ्रूट की जो महंगाई बढ़ती जा रही है अपने देश में, क्योंकि कारोबार वहाँ से ज़्यादा होता है, उसको लेके सरकार, राज्य सरकार किस तरह तैयारी की है और कालाबाजारियों की संख्या बढ़ जाएगी इसमें?
मुझे पता नहीं, ड्राई फ्रूट ये किसी भी कंट्रोल में नहीं है, मार्केट ड्रिवन उसके रेट होते हैं। ड्राई फ्रूट अफगानिस्तान से भी आते हैं, लेकिन मेरी जहाँ तक जानकारी है पैरेलल कैलिफोर्निया से, अमेरिका से सबसे ज़्यादा स्टॉक आता है। अगर ये माहौल बनाया जा रहा है कि अफ़गानिस्तान के हालात बिगड़ने से ड्राई फ्रूट के दाम बढ़ेंगे, ईरान से पिस्ता आता है, कैलिफोर्निया से बादाम और अखरोट आते हैं, तो पैरेलल सप्लाई है और मेजॉरिटी जो इंपोर्ट है वो दूसरे मुल्कों से है, महंगा होगा ऐसा मुझे नहीं लगता।